हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज हम आपको 2020 का एग्जाम paper दिखाएंगे और इससे संबंधित बातें भी आपको बताएंगे। यह यह paper होता है तीन घंटे पंद्रह मिनट का। हाँ, और इसको भरने के इसको पहले आप पंद्रह मिनट paper पढ़ लीजिएगा, उसके बाद paper को आप हल कीजिएगा, ठीक है। अब चलिए आगे। प्रश्न क है, निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है, उसे पहचान कर लिखना है। मतलब चार चार ऑप्शन दिया है और उसमें से कोई एक ऑप्शन सही है, उसे पहचान कर लिखना है। अगला पेज ख है, एक कृति के लेखक का नाम लिखना है। चार प्रश्न, चार इथी है, चार क्वेश्चन है, उसमें से एक किसी लेखक का नाम लिखना है कृति के। दूसरा है दीपदान। ग दीपदान दीपदान एकांकी के लेखक का नाम लिखिए जो एक नंबर का आता है, ठीक है। घ भी एक नंबर का है और अंगा भी एक नंबर का है। आप लोग क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आता है पाँच नंबर का और इसमें तीन प्रश्न दिए रहते हैं, तो आप पढ़ लीजिए प्रश्न पहल। अब आगे देखिए आप लोग, तीसरा क्वेश्चन है पद्य में से और इसमें दो क्वेश्चन दिया है। ये छह नंबर का आता है, जो आपको समझ में आए आपको वही लिखना आता है। एक इधर दिया है, एक यहाँ पर है, ये भी छह ही नंबर का है, एक यहाँ पर है, ये भी छह नंबर का है। इन इन दोनों में से किसी एक क्वेश्चन को लिखना है, इसमें से पढ़कर इतना यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो ये चौथा क्वेश्चन निम्न ये पद्य में से है, इसमें भी दो दो दिया है क्वेश्चन, इसमें से भी इसका संदर्भ सहित व्याख्या करना है। छह नंबर का ये है। अब पांचवा क्वेश्चन आता है, पद्य में से पहला क्वेश्चन है ये, पद्य में से है ये पहला जी क, इसमें जीवन परिचय लिखना है किसी एक लेखक का, तीन नाम है, ठीक है। कोई एक जो आपको भी जो पता हो उसको आप पढ़कर लिख दीजिएगा। तीन नंबर का आता है। उसके बाद एक गद्य में से आता है, यह भी तीन नंबर का होता है और इसमें भी तीन ऑप्शन है। अब आ गया छठा क्वेश्चन, इसका संस्कृत में अनुवाद करना है। नहीं नहीं सॉरी, ये संस्कृत में है, इसका हिंदी में अनुवाद करना है। दो क्वेश्चन है अथवा करके। इसके बाद है सातवां क्वेश्चन, अपने पाठ्य पुस्तक से एक श्लोक लिखना है जो दो नंबर का आता है। और संस्कृत के प्रश्न है घ, दो प्रश्नों को लिखना है, दो नंबर का है, चार ऑप्शन दिए हैं। आठवां क्वेश्चन, आठवां में तीन क्वेश्चन है, छह नंबर का, पढ़ लीजिए। रस है, अलंकार है और छंद है। ठीक है, छह नंबर का आता है रस अलंकार। उसके बाद तीन नंबर का उपसर्ग आता है और दो नंबर का प्रत्यय आता है। इसके बाद ग क्वेश्चन है, इसमें समास विग्रह करना है किसी दो का, ऑप्शन दिए हैं पांच। उसके बाद घ है, इसमें इसमें भी तत्सम घ में दो क्वेश्चन लिखना है, दो नंबर का आता है। उसके बाद अंग है, दो परिभाषी लिखना है। ठीक है, उसके बाद दसवां नंबर है, दो नंबर का आता है इसमें से क ख, नहीं नहीं नहीं, दो नंबर का नहीं आता है, ये छह नंबर का आता है। ये भी देख लीजिए इसको भी। अब है घ, इसमें से दो का संस्कृत में अनुवाद करना है। ठीक है, उसके बाद है ग्यारहवां क्वेश्चन, सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, छह नंबर का आता है, निबंध लिखना है। पांच ऑप्शन दिए हैं, किसी एक का आपको निबंध लिखना है। ठीक है, अब है बारहवां क्वेश्चन, ये खंड ये खंडकाव्य लिखना है किसी एक का। तो जो आपकी तरफ, जो जिस स्टेज में स्टेट में पढ़ाया जाता है उसी को लिखना है। तो यूपी में मातृभूमि के लिए पढ़ाया जाता है और ये ये रहा मातृभूमि के लिए, एक और दो, इन दोनों को लिखना है जो यूपी से हैं।